Hello Friends, आशा करता हूँ आपकी पढ़ाई एकदम अच्छी चल रही होगी। बहुत लोगों ने मुझसे कमेंट में पूछा कि इंटरव्यू जो BARC का होगा CAT 1 के लिए वो कैसा होता है, क्या क्या तैयारी करनी चाहिए, उसमें क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो देखिए, मेरे लेवल ऑफ एक्सपीरियंस पे मैंने 2 इंटरव्यू फेस किए हैं। इस वीडियो में मैं आपको उन सभी टिप्स की जानकारी दूंगा जो कि आपको हेल्प करेगी इंटरव्यू क्रैक करने के लिए। तो चलिए हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं कुछ बेसिक क्वेश्चन के साथ जो लोगों ने मुझसे कमेंट में पूछे हैं। बहुत लोगों ने पूछा कि इंटरव्यू की डेट क्या होगी। तो देखिए, नोटिफिकेशन में उन्होंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि वो इंटरव्यू की डेट आपको रिटर्न के बाद देंगे, यानी कि जो लोग क्वालिफाई करेंगे उनको पर्सनल ईमेल आईडी के थ्रू टेंटेटिवली डेट दे दी जाएगी कि उनका इंटरव्यू कब होगा। ठीक है, तो अभी इंटरव्यू की आपको टेंशन नहीं लेनी, अभी आपको रिटर्न पे फोकस करना है। तो बहुत लोगों ने ये भी क्वेश्चन पूछा था कि रिटर्न कब होगा। तो देखिए, अभी कोविड-19 की सिचुएशन चल रही है, तो इसमें मैं भी कुछ नहीं कह सकता। पिछले साल के एक्सपीरियंस के बेस पे मैं कहूँ, रिटर्न की लास्ट डेट के बाद, यानी नोटिफिकेशन की लास्ट डेट के बाद 3 से 4 महीने के अंदर आपका रिटर्न हो जाया करता था। और उस समय जब रिटर्न होता था तो अगले ही दिन इंटरव्यू भी हो जाया करता था। मगर अभी चीज़ चेंज कर दी है, अभी केवल आपका रिटर्न होगा और रिटर्न की डेट आप मान के चलिए 3 से 4 महीने। मगर सबसे अच्छी चीज़ क्या होती है, रिटर्न की आपको जो डेट दी जाएगी उससे 1 महीना पहले ही आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। वो क्यों किया जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोग अलग अलग शहरों से जाते हैं मुंबई में, तो उनको क्या होता है कि रेलवे की टिकट नहीं मिलती। ये एक बहुत बड़ा मेजर क्वेश्चन था उनके लिए भी। तो उन्होंने क्या करा, 1 महीना पहले ही आपको इन्फॉर्म कर देंगे जब भी कभी आपका रिटर्न होगा, तो उसके लिए आपको वरी नहीं करना। मान लीजिए आपके पास 3 से 4 महीने हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन में बात करते हैं कि भाई इंटरव्यू की लोकेशन क्या देगा। तो देखिए, इंटरव्यू की लोकेशन तो मैं आपको कंफर्मली अभी बता सकता हूँ, BARC का कैंपस इटसेल्फ लोकेशन होता है इंटरव्यू के लिए, ठीक है ना। यानी BARC का जो कैंपस होगा उसके अंदर ही आपका इंटरव्यू होगा, उसका भी डेट और टाइम आपको मिल जाएगा। तीसरा क्वेश्चन कि भाई अब इंटरव्यू की तैयारी कैसे करें। तो देखिए, आप किसी भी स्ट्रीम के हो, Mechanical, सिविल, इलेक्ट्रॉनिक्स, है ना, तो आपके पास 4 से 5 सब्जेक्ट, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, 4 से 5 सब्जेक्ट्स आपके फेवरेट होने चाहिए। ये फेवरेट सब्जेक्ट्स मतलब जिसमें आपको 100% एश्योरेंस होना चाहिए कि हाँ, अगर कोई मुझसे इन 4 से 5 सब्जेक्ट्स में से कोई क्वेश्चन करे तो मैं उसको आंसर दे सकता हूँ। तो ये 4 से 5 सब्जेक्ट्स आपको अच्छे से तैयार करने हैं। देखिए, क्योंकि हम अगर डिप्लोमा की बात करें या बीएससी लेवल की बात करें तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स होते हैं, तो इसलिए एक अच्छी चीज़ क्या है, आपको 4 से 5 सब्जेक्ट्स तैयार करना है, वो भी 100%, ठीक है।
अब बात करते हैं कि अब इसमें से कैसे क्वेश्चन करता है इंटरव्यूअर। तो इसमें से आपको बहुत बेसिक लेवल से क्वेश्चन स्टार्ट किया जाएगा। बेसिक लेवल के बाद वो क्वेश्चन की डेप्थ में धीरे धीरे करके जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा और ऐसे टाइम पे आपको रोकेंगे जब आप आंसर देने में असक्षम हो जाएंगे, तब वो तुरंत ही next question, next interviewer question कर देता है। देखिए बेसिकली होता है क्या है, होता यह है कि इसमें टोटल जो लोग बैठते हैं जो आपका इंटरव्यू लेते हैं वो 5 से 6 लोग होते हैं, ठीक है ना। मान लीजिए ये 5 से 6 लोग आपका इंटरव्यू लेने हैं बैठे हुए हैं। ये टेबल कुछ ऐसे राउंड शेप में भी हो सकती है, कैसे भी हो सकती है। मेरे टाइम में राउंड थी। आपकी चेयर सामने होगी, इनके एकदम सामने, ठीक है। और इस चेयर के पीछे ये पूरी की पूरी वाइट स्क्रीन, वाइट बोर्ड होता है, जैसे मैं अभी इस वाइट बोर्ड पे लिख रहा हूँ, ठीक है। आपको बिठाया जाएगा सामने, केवल आपसे इंट्रोडक्शन लिया जाएगा कि आप क्या करते हैं, अगर आप जॉब कर रहे हैं तो कहाँ जॉब करते हैं, आप कहाँ से आए हैं, बेसिक इंट्रोडक्शन, आपका नाम क्या है, ठीक है। उसके बाद आपसे सीधा सवाल पूछ लिया जाएगा कि आप हमें अपने पसंद के 4 से 5 सब्जेक्ट बताइए। तो आपको यही 4 से 5 सब्जेक्ट जो आप तैयारी कर रहे हैं उनको ही कहना है, ठीक है। अब ये जो 5 से 6 सब लोग जो बैठे हैं ना, ये इस 5 से 6 सब्जेक्ट से बाहर नहीं जाएंगे। हाँ, ये हो सकता है कभी कभी एक आधा क्वेश्चन इधर उधर से पूछ लिया जाए, वो भी बहुत रेयर होता है। इस 4 से 5 सब्जेक्ट्स के बाहर कोई नहीं जाता। मैंने भी 2 इंटरव्यू फेस किए हैं, कोई नहीं पूछता इसके बाहर, ठीक है। अब क्या है, अब जब इंटरव्यू लिया जाएगा, अब देखिए जिसका इंटरव्यू अच्छा जाता है उसका तो चलता है, आधा घंटा चल जाता है, 45 मिनट, 1 घंटे तक चल जाता है, इवन 1.5 घंटे तक चलते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, वो डेफिनेटली जो भी इंटरव्यू यहाँ पे दे रहा होता है उनको सेटिस्फाई कर रहा होता है। अब मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ। देखिए 4 से 5 सब्जेक्ट्स जब आपसे पूछे जाएंगे, एक तरीका ये होता है कि आप उनके अनुसार चलिए, यानी जैसे जैसे वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं आप उनको आंसर दीजिए। दूसरा तरीका ये होता है कि आप उनको अपने अनुसार चलाइए, यानी कि आप अपना आंसर उस स्टेज पे लाके छोड़िए कि वो विवश हो जाए कि अगला क्वेश्चन उससे यही पूछना है, जो कि आपकी स्ट्रेंथ बनेगा। I hope आपको थोड़ा सा आइडिया लगा होगा, ठीक है। अब देखिए इसमें एक चीज़ मैंने ज़रूर लिखी है कि आप क्या ना करें। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब भी कभी आप इंटरव्यू फेस करेंगे तो उनसे आपको बहस नहीं करनी है। बहस का मेरा मतलब है कि क्वेश्चन के ऊपर, मान लीजिए उन्होंने कुछ क्वेश्चन पूछा, ठीक है, आपने अपना आंसर दिया, वो बोलते हैं कि नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं है, तो आपको एकदम ऐसे नहीं अड़ना है कि नहीं सर एकदम सही बोल रहा हूँ मैं, यही है क्वेश्चन, नहीं, आपको ऐसा नहीं कहना। उसका रीज़न क्या होता है दोस्तों, देखिए आपका जो सबसे बेस्ट सब्जेक्ट है, मैं बोलता हूँ आपका सबसे बेस्ट है, आप उसमें बहुत हीरो हैं, महारथी हैं, पता है इन लोगों के लिए आपका जो सबसे बेस्ट सब्जेक्ट है ना, इनका सबसे वर्स्ट सब्जेक्ट होगा, यानी इनके पास जो भी सब्जेक्ट्स होंगे ना उनमें सबसे वर्स्ट सब्जेक्ट वो होगा जो आपका बेस्ट सब्जेक्ट है। तो आप लेवल ऑफ नॉलेज को समझ सकते हैं कि आप कहाँ पे हैं, वो कहाँ पे हैं, ठीक है। फिर भी वो बहुत लोग पोलाइट होते हैं, बहुत हम्बल बात करते हैं, बहुत आपको मतलब ऐसा आपको फील नहीं होने देंगे, क्योंकि पहली बार जब कोई इंटरव्यू देने जाता है तो घबरा जाता है, कि 5-6 लोग हैं, बारी बारी से क्वेश्चन पुटअप होते रहते हैं। एक चीज़ और याद आ गई, मैं बता देता हूँ, मिस ना कर जाऊँ। याद रखना, जब ये पूरा का पूरा कलेक्शन बैठता है ना, तो आपके सामने मैक्सिमम टाइम में क्या होता है, इस बेंच में जो सबसे बीच का जो बंदा होता है ना, वो होता है बॉस, यानी इन सब का भी बॉस वो ये होता है। तो आपको इस पे ज़्यादा फोकस करना है। अगर ये कोई क्वेश्चन पूछे उसको बहुत सीरियसली आंसर देना है, क्योंकि बॉस हैप्पी तो एवरीवन is happy. ठीक है, चलिए बात करते हैं लास्ट इंटरव्यू का क्वेश्चन। देखिए, मैं एज ए Mechanical आपको पिछले 2 इंटरव्यू के क्वेश्चन दे दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अटैच कर दूंगा, उसमें जाके आप देख सकते हैं। मैंने उसमें हाथ से लिखा हुआ है कि मुझसे क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए थे। अगर आप वर्क कर रहे हैं पढ़ने के साथ साथ, मान लीजिए आप कोई जॉब भी करते हैं, तो आपसे जॉब के बारे में भी 2-3 क्वेश्चन वो डेफिनेटली पूछेगा। और जो लोग जॉब नहीं करते उनसे पूरा का पूरा वो टेक्निकल पूछता है। अब बात करते हैं कि भाई 2017 और 2018 का जो रिटन टेस्ट था जो मैंने दिया था, एक्चुअली मैंने टोटल 3 दिए थे, 3 में से मैंने 2 को क्वालिफाई किया है, यानी कि दोनों को इंटरव्यू तक गया था, मगर एक में इंटरव्यू में सिलेक्शन नहीं हो पाया और जो लास्ट मैंने इंटरव्यू दिया था उसमें सिलेक्शन हो गया था। तो जो मेरा 2017 और 18 का रिटन टेस्ट जो हुआ था उसके मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन मेरे पास है। अगर आपको लगता है, बट Mechanical के लिए है ये, अगर आपको लगता है कि हाँ हमें आपको ये चाहिए तो उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना दूंगा, आप कमेंट बॉक्स में मुझे शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों बेस्ट ऑफ लक आपके रिटन टेस्ट के लिए और साथ साथ इंटरव्यू के लिए। मिलते हैं कभी नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care.